हेलो स्टूडेंट्स, बिल्कुल सही थंबनेल पढ़ा है आपने, बिल्कुल सही थंबनेल पढ़ा है। आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर सबसे बड़ा दुश्मन, ठीक है। यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, सबसे बड़ा दुश्मन। जैसे वो सीरियल आता है ना सीआईडी, इतने सालों से चलता रहा है, दया जरा पता लगाओ ये कौन है, अपराधी कौन है। तो यहाँ पर इस समय आपके एग्ज़ाम में आपके नंबर लाने का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है, ठीक है। क्या वो चीज़ है जो आपको नंबर लाने से रोक सकती है, तो इसके बारे में आज जांच पड़ताल करने की कोशिश करेंगे। और इस वीडियो में मैं अपने एक्सपीरियंस से बताने की कोशिश करूंगा कि कौन आपका सबसे बड़ा दुश्मन हो सकता है, ठीक है। अब आप कमेंट करके बताना कि मैं कितना सही हूँ और आप कितने सही हो, और या आपका दुश्मन कौन है, एक्चुअली में आपका दुश्मन कौन है जो आपको एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने से रोक रहा है, जो आपको नंबर लाने से रोक रहा है। तो अगर मेरे हिसाब से मैं बात करूं, आज के टाइम में जो यंग जनरेशन है, जो आप लोग हैं, आपका सबसे बड़ा दुश्मन, आपका सबसे बड़ा दोस्त भी है। मैं ये नहीं कहता कि वो दुश्मन है, लेकिन जैसा होता है ना कि समय समय के हिसाब से आपको अपनी चीज़ों को उसी हिसाब से बदल लेना चाहिए या अपने हिसाब से उस समय के हिसाब से चीज़ों को प्रेफरेंस देनी चाहिए, ठीक है। अगर आप कहीं पार्टी में जाते हो, पार्टी वेयर कपड़े पहन के आप जाओगे। अगर आप किसी शोक सभा में जाते हो तो शोक सभा वाले कपड़े पहन के जाओगे। पार्टी वाले कपड़े पहन के शोक सभा में पहुंच गए ना तो वहाँ से धक्के मार के निकाल देंगे। तो भाई जो सही समय पर सही चीज़ को लागू करना जानता है वो सबसे बड़ा होशियार है, सबसे बड़ा आ, मैं कहूँगा कि वाइज वाइज मैन या वाइज गर्ल, वाइज बॉय, सब जो भी है आप लोग, अगर सही समय पर आप सही चीज़ का इस्तेमाल करते हो तो। तो इस समय के हिसाब से, इस समय के सीन के हिसाब से जब आपका बोर्ड एग्ज़ाम 11 तारीख को आ रहा है तो आपका सबसे बड़ा दुश्मन कौन है जो शायद शायद अभी भी आपके हाथ में हो, शायद अभी भी आपके हाथ में हो, आपका ये डिवाइस, आपका ये डिवाइस जिसको हम कहते हैं फ़ोन, मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन। अब ये स्मार्ट तो है ही है, ये बहुत हेल्प करता है हमारी, बहुत चीज़ों में हेल्प करता है, ठीक है। और पूरे साल आप लोगों की बहुत हेल्प भी करी होगी, लेकिन फ़िलहाल यही आपका सबसे बड़ा दुश्मन है, क्योंकि इस दुश्मन के साथ और सारे दुश्मन भी जुड़े हुए हैं। इस सारे दुश्मन के साथ आपके और दुश्मन जुड़े हुए हैं, आपके इसके साथ व्हाट्सएप जुड़ा हुआ है, इसके साथ टेलीग्राम जुड़ा हुआ है, इसके साथ इंस्टा जुड़ा हुआ है, इसके साथ और भी पता नहीं, ये तो मुझे पता है, इसके अलावा भी पता नहीं क्या क्या है। कोई स्नैपचैट यूज़ करता है, कोई कौन सी चैट यूज़ करता है, बहुत सारी चीज़ें चलती हैं। यानी इस एक फ़ोन के अंदर बहुत सारी दुनिया समाई हुई है और उस दुनिया में से आप उस समय कौन सी दुनिया में मगन हो ये आपको भी पता नहीं चलता, ठीक है। क्योंकि ये आज की टाइम की ऐसी ज़रूरत बन गई है, कई बार हमें भी पता नहीं चलता। एक बार एक बार फ़ोन उठा लिया तो फिर कई घंटे गए, कई घंटे गए, ऐसा बहुतों के साथ होता है और हो सकता है तुम्हारे साथ भी हो रहा हो। तो सबसे बड़ा दुश्मन तुम्हारा यही है, इसी से सारी चीज़ें जुड़ी हैं। इसका त्याग कर दो, इसका त्याग कर दो कुछ दिन के लिए, तो आपकी ज़िंदगी, आपका एग्ज़ाम दोनों सफल हो जाएंगे, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है। अगर आप अभी साठ नंबर लाने के लायक है ना, तो इसको छोड़ दिए आप सत्तर नंबर के लायक बन जाएंगे।
क्योंकि ये आपको डिस्ट्रैक्ट करता है। आप पढ़ने बैठते हो तो ये एक बज जाता है, और ये बजता है तो इसमें फिर किसी ना किसी का मैसेज होता है, किसी खास का मैसेज होता है, किसी दोस्त का, किसी रिश्तेदार का, मम्मी का, पापा का, किसी का भी मैसेज हो सकता है, ठीक है। लेकिन ज़रूरी मैसेजेस के अलावा भी बहुत सारे मैसेज ऐसे होते हैं जो डिस्ट्रैक्ट करने वाले मैसेज होते हैं, और आप एक बार फ़ोन उठाते हो तो वो एक लंबी सी कड़ी बन जाती है। आप रिप्लाई करते हो, फिर उधर से रिप्लाई आता है, फिर इधर से, फिर उधर से, फिर उधर से, तो ये कि चेन कंटिन्यूसली चलती रहती है और इस बीच में आपको पता भी नहीं चलता घड़ी की सुई कब कितनी आगे बढ़ चुकी है। और फिर जब पढ़ने का टाइम आता है तब तक आप थक चुके होते हो, फिर रात को अच्छी नींद लेने के लिए सो जाते हो, और कई तो बहुत लेट नाइट तक पढ़ाई करते हैं, लेकिन पढ़ाई के साथ साथ ये भी चलता रहता है। तो भाई फ़िलहाल आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट ही करूँगा, ठीक है, बाकी तो करना आपको ही है। मैं आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि इसको अभी कुछ दिनों के लिए त्याग दें, बहुत ही ज़रूरी हो, निहायत ही ज़रूरी हो तो आप इसको यूज़ करें, या फिर अपना एक टाइम सेट करके रखें, भाई इस टाइम में हम इसको भी टाइम देंगे, कोई बात नहीं, टाइम देंगे, लेकिन ये नहीं कि जब पढ़ने का टाइम होगा तब हम इसको हाथ में लेके चलें, क्योंकि आपकी पढ़ाई के साथ ना बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं। आपकी पढ़ाई के साथ आपका कैरियर जुड़ा हुआ है, आपकी पढ़ाई के साथ आपके मदर फादर के कुछ सपने जुड़े हुए हैं, आपकी पढ़ाई के साथ हो सकता है कि आपके छोटे भाई बहन भी जुड़े हुए हों कि बड़ा भाई या बहन क्या करती है उसके हिसाब से जो छोटा भाई बहन भी होता है उसी नक्शे कदम पर चलता है। और आज के टाइम में आपको पता है कि कंपटीशन इतना टफ है ना, आपको सर्वाइव अगर करना है तो आपको एक अच्छे जगह पर पहुंचना पड़ेगा। अच्छी जगह पहुंचने का मतलब है कि हायर एजुकेशन के लिए किसी अच्छे कॉलेज में, अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में आप लोग जाने का सपना देख रहे होंगे, और वो सपना तभी पूरा हो पाता है जब आप ट्वेल्थ में अच्छा करो, फिर उसके बाद आगे अगर सी यू टी आप देना चाहते हो आप उसमें अच्छा करो, या फिर कोई और एंट्रेंस एग्ज़ाम देना चाहते हो तो उसमें अच्छा करो। लेकिन उन सब की पहली सीढ़ी यही है, ट्वेल्थ क्लास है। यहाँ से अगर आप अच्छा करके जाओगे, कॉन्फिडेंस गेन करके जाओगे कि हाँ आपको इतना आता है, और वो कॉन्फिडेंस आपके किसी भी एग्ज़ाम में आप जाओगे तो वो आपके डेफिनेटली बहुत काम आएगा, बहुत काम आएगा। लेकिन आप यहीं से डिमोटिवेट होके जाते हो, यहीं से ऐसे जाते हो यार बड़ी मुश्किल से लटक झटक के पास हुए हैं, तो आगे तो कंपटीशन आपके सामने और बहुत बड़ा कंपटीशन है, पहाड़ जैसा कंपटीशन हो जाएगा आपके सामने अगर अभी आप लोग नहीं जागे हो तो। क्योंकि मैंने बहुत से बच्चों के मैसेज अभी पढ़े हैं, पढ़े मैंने बच्चों के मैसेज, सर अभी पढ़ना स्टार्ट करा है, क्या करें, पास पास कैसे हो जाए। यार पास होने का क्यों जुगाड़ ढूंढते हो आप लोग? आप लोगों को सब कुछ अवेलेबल करा रखा है, कोई इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप लोग अगर मान लो आप फाइनेंशियली भी स्ट्रॉन्ग नहीं हो तो ऐसा भी नहीं है कि आपको लोग कोचिंग की जाने की ज़रूरत पड़ती हो। यूट्यूब पे हर एक सब्जेक्ट का मटेरियल अवेलेबल है, हर एक सब्जेक्ट का। मैं ये नहीं कहता कि भाई Applied Maths का यहाँ पर है, लेकिन उसके अलावा अकाउंट्स का हो गया, उसके अलावा इकोनॉमिक्स का हो गया, उसके अलावा इंग्लिश का हो गया, Applied Maths के भी और भी चैनल हैं। मतलब आपको जहाँ से ज्ञान मिलता है, जैसा मिलता है, अच्छा ज्ञान मिलता है, बस ये कंडीशन होनी चाहिए, सही नॉलेज मिलनी चाहिए, आधी अधूरी अधकचरी नॉलेज नहीं।
जहाँ भी आपको अच्छा ज्ञान मिलता है, बहुत सारे आपके सामने दुनिया भरी पड़ी है, फ्री में इतना एजुकेशन मिल रही है। जो पुराना टाइम था उस समय तो ऐसे ऐसा कोई रिसोर्सेज ही नहीं होते थे। जब हम लोग पढ़ते तब भी ये रिसोर्सेज नहीं होते थे। आप लोगों को तो ये रिसोर्सेज मिल रहे हैं, तो यूटिलाइज़ तो करो ना, यूटिलाइज़ तो करो, ठीक है। वो रिसोर्सेज आपको इसी के ज़रिए मिले हैं, लेकिन जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया ना, हर एक काम को करने का एक समय होता है, तो वो समय इसका भी नहीं है, इसको आप छोड़ दो, ठीक है। अगर आप लोग स्टडी करते भी हो, ऑनलाइन स्टडी भी करते हो, तो कोशिश करो कि पीसी पे करो, लैपटॉप पे करो, ठीक है, इस पे मत करो। हालांकि पीसी लैपटॉप पे भी व्हाट्सएप व्हाट्सएप चलते रहते हैं, लेकिन फिर भी इसके मुकाबले उसमें फिर भी कम डिस्ट्रैक्शन होता है। और दूसरा, स्क्रीन बड़ी होती है तो आपका जो आइज़ पे जो बैड इफेक्ट पड़ता है वो भी कम पड़ेगा, ठीक है। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए भी जो gaur classes का सैम्पल पेपर है वो भी हमने पीसी पर अवेलेबल करा दिया है। हालांकि जो पॉलिसीज़ हैं हमारी ऐप के साथ उसके अकॉर्डिंग मैं नहीं कर सकता था, लेकिन मैंने रिक्वेस्ट करके वो करा दिया आप लोगों को अप्रूव, ताकि आप लोग पीसी पर पढ़ें, आप लोग लैपटॉप पे पढ़ें, बड़ी स्क्रीन पर पढ़ें, ठीक। तो उसका फ़ायदा उठाओ, उसका फ़ायदा उठाओ और जो आपका एग्ज़ाम आने वाला है उसकी तैयारियां करो। और जो भी आ, आगे भी एग्ज़ाम जो आप करोगे ना, जब तक आपके एग्ज़ाम चल रहे हैं तब तक के लिए इसको छोड़ दो, बाय बाय कर दो इसको। जब आपका लास्ट एग्ज़ाम होना उस दिन खूब यूज़ कर लेना यार, ठीक है। उसके बाद फिर क्योंकि बाद में सी यू टी के लगना है, लेकिन उसकी बात बाद में। लेकिन अभी फ़िलहाल जो प्राइमरी टारगेट है आपका बोर्ड एग्ज़ाम है, तो उसके लिए आप मेहनत करो। और उसकी मेहनत करने का सबसे बड़ा तरीका ये है कि इस दुश्मन को सामने से हटा दो, इसको बिल्कुल ऐसे क्रॉस लगा दो, ठीक है, ताकि ये आपके रास्ते में ना आए, क्योंकि इसका कुछ नहीं बिगड़ना, इसका कुछ नहीं बिगड़ना, ये तो चलता रहा है, चलता रहेगा। आप यूज़र हो आज इसके हो, कल कोई और यूज़र होगा, ठीक है, इसका कुछ नहीं बिगड़ना भाई, बिगड़ना आपका है, फ्यूचर आपका बनना है, फ्यूचर आपका बिगड़ना है, ठीक है। अपने आप को इस लायक बनाओ कि ऐसे ऐसे ना आपके पास ऐसे ही पड़े डोलते रहे, ठीक है। ये आपके लिए इम्पोर्टेंस ना रखता हो, इसको आपके हाथ में आने पर इसको प्राउड फील होना चाहिए कि ये आपके हाथ में है अभी। आपको प्राउड फील नहीं होना चाहिए कि ये आपके हाथ में है, लेकिन उसके लिए अपने आप को कैपेबल बनाओ, इतना कैपेबल बनाओ कि जो आप चाहते हो वो आप अपने लिए ले सको। बाकी आप सबके एग्ज़ाम के लिए आप सभी को ऑल द बेस्ट।